Hello everyone, welcome to Genique. तो दो तरह के स्टूडेंट GATE एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करते हैं। एक जो नॉर्मल कैटेगरी के स्टूडेंट होते हैं या एवरेज बच्चे होते हैं जो किसी tier three college, tier two college, tier ऐसे कॉलेज से पढ़े होते हैं जहां पे बहुत अच्छे से पढ़ाई तो नहीं कराई जाती, जिनके बेसिक्स मैक्सिमम सब्जेक्ट में बहुत अच्छे नहीं होते क्योंकि वो केवल सेमेस्टर पास करने के लिए पढ़ते हैं, है ना, सब्जेक्ट को सीखने के लिए नहीं पढ़ते ना, उनको बहुत अच्छे से सिखाया जाता है। एवरेज कैटेगरी के स्टूडेंट जिनको मैं बोलता हूँ, नॉर्मल कैटेगरी के स्टूडेंट जो GATE की प्रिपरेशन करते हैं। और दूसरी कैटेगरी वैसी स्टूडेंट की है जिनको थोड़े बेसिक्स आते हैं, जिन्होंने कॉलेज में थोड़ी पढ़ाई की होती है, जिनको कई सारे सब्जेक्ट में अंडरस्टैंडिंग ठीक ठाक होती है, जिनको मैं फोड़ू कैटेगरी में मानता हूँ कि हाँ ये तैयारी करेंगे तो इनके फोड़ने के चांसेस ज़्यादा हैं। अब जो नॉर्मल बच्चे हैं, जो एवरेज कैटेगरी के बच्चे हैं, उनका परसेंटेज इज क्वाइट हाई। 95-96% बच्चे नॉर्मल और एवरेज कैटेगरी के होते हैं जो GATE एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करते हैं। 4 टू 5% स्टूडेंट ही होते हैं जिनको थोड़े बेसिक्स आते हैं, जो थोड़ी सी चीज़ों को जानते हैं, जो फोड़ू कैटेगरी के बच्चे हैं वो बहुत कम होते हैं। अब फोड़ू कैटेगरी के बच्चों को थोड़ा सा गाइडेंस मिल जाए, ठीक ठाक गाइडेंस मिल जाए, बहुत सारी चीजें वो अपने खुद से कर सकते हैं। गाइडेंस बस एक दिखा दिया कि ये ये करो, ऐसे ऐसे करो, थोड़ा सिखा दिया, बहुत जल्दी चीजों को पिक करते हैं। आईक्यू अच्छा होता है, चीजों को कोरिलेट जल्दी कर लेते हैं, चीजों को अच्छे से कर लेते हैं। लेकिन जो नॉर्मल कैटेगरी का बच्चा है, जो मैक्सिमम बच्चा है, वो उसको बेसिक सीखने में बहुत टाइम लगता है, उसको चीजों को अप्लाई करने में बहुत टाइम लगता है, उसको कोई चीज सीखा उसको रिटेन करना है लंबे टाइम तक बड़ा टाइम लगता है, क्योंकि उसको बेसिक्स तो आते नहीं थे, अभी अभी सीखा और उसको लंबे टाइम तक रिटेन कर ले बिना बहुत ज्यादा प्रैक्टिस के कैसे कर पाएगा, उसको बड़ी मुश्किल होती है। उसको नए क्वेश्चन लगाने में बड़ी दिक्कत होती है ना, नया क्वेश्चन आता तो कई बार दिमाग स्ट्राइक ही नहीं करता है, है ना, और टेस्ट सीरीज में बैठता है तो मार्क्स ही नहीं आते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम्स वो फेस करता है। लेकिन एक चीज बड़ी कॉमन है, क्या कि जो GATE एग्जाम का थ्रेशोल्ड लेवल है वो एक फिक्स लेवल है, उसको एक एवरेज बच्चा भी मेहनत करके क्रॉस कर सकता है और एक फोड़ू बच्चा भी मेहनत करके क्रॉस कर सकता है। उस थ्रेशोल्ड लेवल को जो क्रॉस कर दिया वो फोड़ देगा, वो अंडर 200, अंडर 100, अंडर 300, अंडर 400 रैंक ला सकता है। लेकिन एक एवरेज बच्चे को क्या-क्या दिक्कतें आएंगी, उसको क्या-क्या करना पड़ेगा। एवरेज बच्चे को पहले तो बेसिक्स बहुत अच्छे से सीखना पड़ेगा, उसमें बहुत टाइम लगेगा। अब उस बेसिक्स को सीखने के बाद लंबे टाइम तक रिटेन करने के लिए उसको बार-बार रिवीजन करना पड़ेगा, मतलब पीरियोडिक रिवीजन उसके लिए बहुत ज्यादा जरूरी होगा, है ना, नहीं तो वो कंपीट नहीं कर पाएगा, थ्रेशोल्ड को क्रॉस नहीं कर पाएगा। दूसरा, अगर वो सब्जेक्ट सीख गया तो उसको सेल्फ असेसमेंट करना पड़ेगा कि जब मुझे क्वेश्चंस आता है तो मैं क्या जो सीखा हूं उसको अप्लाई कर पाता हूं। उसमें उसके साथ शुरू में बहुत गलतियां होंगी असेसमेंट जब करेगा, और उन गलतियों पे फिर उसे काम भी करना पड़ेगा। तो रेगुलर असेसमेंट उसको करना बहुत जरूरी होगा स्टार्टिंग से, तब वो अपने आप को गलतियों को समझ पाएगा और मेहनत कर करके कर करके कर करके उसको अच्छा कर पाएगा।
उसको doubts बहुत आएंगे, उसको doubts जब बहुत आएंगे तो भैया आज जो पढ़ा अगर उसका रोज का रोज डाउट दूर हो जाएगा तब उसको सीखने में ज्यादा क्या होगा, कन्वीनियंस होगा। पता आज डाउट आया वो एक महीने तक क्लियर नहीं हुआ, बेचारा उस डाउट को लेके दिमाग में घूमे जा रहा घूमे जा रहा है, बहुत अच्छे से चीजें कर ही नहीं पा रहा है, क्योंकि कई बार कोई डाउट बैठ जाता है ना तो आगे की पढ़ाई भी बहुत अच्छे से नहीं हो पाती। उसको डाउट दूर होना चाहिए। अब उसको जो चीजें पढ़ा है उसको लंबे टाइम तक रिटेन करने के लिए पीरियोडिक रिवीजन तो जरूरी है, ऐसी टेक्निक भी जरूरी है ताकि वो को रिलेट करके चीजों को दिमाग में रखे और उसको जब भी रिवीजन करे तो वो चीजें डायरेक्टली फ्रंट पेज पे आ जाएं, टाइम कम टाइम में उसको बार बार रिवीजन हो पाए। उसको ऐसी टेक्निक सिखानी पड़ेगी तब जाके वो कंपटीशन में, gate में कंपीट करने लायक बनेगा, उस थ्रेशोल्ड लेवल को तब क्रॉस कर पाएगा। फिर जब वो इतनी सारी चीजें कर लेगा फिर उसको क्या जरूरत पड़ेगी, नए नए क्वेश्चन की, जिसको बूस्टर क्वेश्चन कहते हैं, कॉन्सेप्ट बूस्टर, जिसमें वो अपना दिमाग लगाए, दिमाग दौड़ाए, है ना, उस थ्रेशोल्ड लेवल को और क्रॉस करने की कोशिश करे, बूस्टर सेशंस की जरूरत पड़ेगी। और लास्ट में उसको टच देने के लिए क्या जरूरत पड़ेगी, बहुत सारे नए क्वेश्चन के थ्रू उन कॉन्सेप्ट का टू द पॉइंट रिवीजन और क्वेश्चन के थ्रू बहुत सारे नए, ताकि उसका दिमाग के धागे खुल जाएं कि हाँ भाई ये सब क्वेश्चंस भी आ सकते हैं, इसमें ऐसे सोचा जाता है, इसमें ऐसे। इतना सब कुछ वो करेगा तब जाके उस थ्रेशोल्ड लेवल को क्रॉस कर पाएगा, तब जाके फोड़ेगा। और ये सब प्रॉब्लम एवरेज स्टूडेंट की बहुत कॉमन है, इसीलिए बहुत सारे एवरेज स्टूडेंट तैयारी शुरू कर देते हैं, लेकिन इसमें से बहुत सारी चीजें periodic revision, regular assessment, doubt clearing रोज का रोज, ये सब बहुत सारे बच्चों में मिसिंग होता है। कॉन्सेप्ट बूस्टर वो नहीं कर पाते, वो उन्हीं में उलझ के रह जाते हैं। लास्ट टाइम में फाइनल टच देने के लिए बहुत सारे नए क्वेश्चन की प्रैक्टिस वो नहीं कर पाते, इसीलिए हार्ड वर्क करने के बावजूद वो पीछे रह जाते हैं। And that's why we came up with the Gurukul. हमने गुरुकुल में उन्हीं बच्चों की प्रॉब्लम एड्रेस करी जो 95% है, जो हमारे नॉर्मल बच्चे हैं, जो एवरेज, जिनको भी लाइफ में अच्छा करना है, जिनको अपनी लाइफ में कुछ फोड़ना है और वो मेहनत करने के लिए रेडी हैं। बहुत सारे इसमें से बच्चे 95% में से मेहनत करना चाहते हैं और एक्चुअल में मेहनत करते भी हैं, लेकिन ये छोटे-छोटे पॉइंट मिसिंग होता है, कोई एकदम प्रॉपर तरीके से इन प्रॉब्लम को एड्रेस नहीं करता और वो वहीं पे ये चीजें उनको नहीं मिलती, वो मेहनत तो कर रहे होते हैं, रिजल्ट नहीं आ पाता। सोच के देखना यही होता है। और इसीलिए हम आए गुरुकुल के साथ और हमने कहा इन बच्चों को लाइन पे लाएंगे, डिसिप्लिन पे लाएंगे, इनका पीरियाडिक रिवीजन हम इन्वॉल्व होके कराएंगे, माइंड मैप के थ्रू रिवीजन कराएंगे, ताकि जो रिवीजन करेंगे दिमाग में छप जाए। डाउट सेशन रोज का रोज रखेंगे, डेढ़ घंटे का डेडिकेटेड डाउट सेशन है गुरुकुल में रोज का रोज। जो दिन भर में पढ़ो, पूछो खुल के क्या पूछना है, डेढ़ घंटे का, ताकि कोई डाउट बचा ना रहे आगे। जो सीखते जाओ रोज का रोज क्लियर करते जाओ। असेसमेंट रेगुलर, ताकि आप अपने आप को जज करते जाओ, कमियां होती हैं तो बताई जाती हैं कि इसको दूर करो, इस पे काम करो, इस चीज को रिवाइज करो। कौन से बूस्टर सेशन आएंगे जब आपको बहुत सारे असेसमेंट के थ्रू सब्जेक्ट में आप पक्के हो जाओगे। And then in last came up with the G three point O.
जी थ्री पॉइंट ओ में सब सब्जेक्ट को बेहतरीन ढंग से to the point revision with a lot of new question, ताकि फाइनल टच दे के थ्रेशोल्ड लेवल को क्रॉस करा देंगे। ट्रिगर नोट्स के थ्रू जो रिवीजन कराते हैं माइंड मैप के थ्रू, एकदम दिमाग में छप जाता है और कभी भी तुम पंद्रह दिन बाद वो ट्रिगर नोट के केवल खोल के देखोगे सब कुछ दिमाग में छपा हुआ मिलेगा, एक बार देख लोगे। और अब तक नेटवर्क और सिग्नल केवल हुआ है एंड उसमें चौदह रिवीजन सेशन हो चुके हैं और डाउट सेशन तो पिछले दो महीने में रेगुलर हुए हैं, डेढ़ घंटे के हिसाब से जोड़ लो ऑलमोस्ट डेढ़ दो सौ घंटे का डाउट सेशन हो चुका है। तो ये एक एवरेज बच्चे को जरूरी है and that's why you need this Gurukul. और अगर आप फोड़ना चाहते हो, टाइम बहुत लिमिटेड है बेटा, फरवरी में ही एग्जाम है, तो फरवरी में एग्जाम है तो सब कुछ करना पड़ेगा एक प्रॉपर गाइडेंस, एक प्रॉपर डिसिप्लिन के साथ, है ना, तब जाके आप कुछ फोड़ोगे। And that's why if you want to succeed there is no other option than Gurukul. मैं बोल रहा हूं एक एवरेज बच्चे के लिए, एक नॉर्मल बच्चे के लिए। So join Gurukul if you want to excel. और इसमें जो हम करवा रहे हैं, आप पंद्रह दिन के अंदर, मैक्सिमम पंद्रह में एक हफ्ते के अंदर आपको डिफरेंस समझ में आएगा कि आपके पास चौबीस घंटे में कितना ज्यादा टाइम होता है, कितनी चीजें की जा सकती हैं। डाउट भी हो सकता है, टास्क भी कंप्लीट हो सकता है, रिवीजन भी हो सकता है, सब कुछ पॉसिबल है। हम उसके लिए प्रॉपर प्लानिंग करके देते हैं। तो that's why Gurukul is needed. तो अगर आप ये सब करना चाहते हो तो गुरुकुल में आप जरूर जुड़ोगे और जुड़ोगे तो फोड़ फाड़ दोगे। इसी किसी और तरह के, इसी तरह के किसी और वीडियो में फिर से मिलूंगा। Till then, bye bye, thank you so much, take care of yourself.